नमस्कार, मैं डॉक्टर स्वाति मिश्रा आज फिर एक अपने वीडियो के साथ आप सबके साथ उपस्थित हूँ, सबके साथ इंटरेक्शन कर रही हूँ। पिछले वीडियोस में मैंने वेबर की थ्योरी दी थी सोशल Stratification की, जो कि बहुत ज़्यादा कई एग्जामों में पूछी जाती है। आज जो मैं थ्योरी लाई हूँ वो आपको शायद ही यूट्यूब पे कहीं पर मिले, क्योंकि मैंने देखा मुझे कहीं पर मिला नहीं। और हैरलैम्बोस की जो बुक है एट्थ एडिशन की, उसी को मैंने सोर्स के रूप में लिया है, मतलब उसी से मैंने ये पूरे नोट्स को अपने प्रिपेयर किया है। आपको ये समझ में आ गया होगा modern theories of stratification. Stratification की जो थ्योरीज हम लोग पढ़ते हैं वो मोस्टली क्लासिकल ट्रेडिशनल थ्योरी पढ़ते हैं, जिसमें हम लोगों ने हम लोग मार्क्स को पढ़ते हैं, डेविस एंड मुरे को पढ़ते हैं, वेबर को पढ़ते हैं। ठीक है, वेबर पे मैंने ये वीडियो लास्ट बनाया भी है। और इस बार हम मॉडर्न थ्योरीज ऑफ Stratification पढ़ेंगे, जो स्तरीकरण के नए सिद्धांत है। उसमें एक सिद्धांत है रुंसीमैन का, उसको आज हम लोग पढ़ेंगे। ये हैरलम्बोस की किताब में है, आप उससे भी पढ़ सकते हैं। बेसिकली आपको ये समझ में इजीली आ जाएगा, इसलिए मैंने ये वीडियो आज की तैयार की है। और कभी भी जब आपके एग्जाम में अगर पूछेगा कि Stratification की थ्योरी बताइए, तो वहां पर आप ये सोचेंगे कि मॉडर्न थ्योरीज है Stratification की तो मेरे क्या काम की, ऐसा कतई नहीं है। जब भी आपको क्रिटिकल एनालिसिस करना होगा, जब भी आप क्रिटिकली एनालिसिस करेंगे Stratification का, जैसे आप वेबर के या मार्क्स के थ्योरी को क्रिटिकल एनालिसिस करेंगे या आप इवैल्यूएट करेंगे, तो उसमें आप ये रुंसीमैन की थ्योरीज को दे सकते हैं कि आज के संदर्भ में इन्होंने ऐसे ऐसे बोला है। तो आप इस तरह से इस चीज को आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, आप इसको यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ये थ्योरी को अपने कहीं भी आंसरिंग में, जैसे अगर मान लीजिए आप सिविल सर्विसेज के पेपर को दे रहे हैं और वेबर की थ्योरी आ गई, तो उसमें क्रिटिकल एनालिसिस में आप इस तरह से भी इसको ऐड कर सकते हैं। तो ये मत सोचिएगा कि ये ऐसी थ्योरी है तो ये जहां पूछी जाएगी वहीं पर लगाएंगे, नहीं, आप कहीं भी थ्योरी के Stratification की थ्योरी में आप इसको दे सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और थोड़ा मिनिमाइज कर दूं, यस, हम्म, ये है modern theories of stratification. Most of the new theories of social stratification appear to be dependent on Marxist और वेबेरियन थ्योरी। जो भी हमारे क्लासिकल थ्योरी थे जिसमें बहुत फेमस हुआ Stratification का थ्योरी, वो था मार्क्स का Stratification का थ्योरी या फिर वेबर का Stratification का थ्योरी। तो जितने भी नए सिद्धांत हम Stratification में पाते हैं उसमें हम या तो वेबर की थ्योरी को पाते हैं या मार्क्स की थ्योरी को पाते हैं या दोनों के मिक्स थ्योरी को ही पाते हैं। मतलब जिन लोगों ने न, जो नए लोग Stratification पे काम किए हैं उन लोगों ने या तो मार्क्स की थ्योरी को आधार बनाया है या वेबर की थ्योरी को बेस बनाया है या दोनों के मिक्स, मिक्स करके बनाया है। ठीक है, मॉडर्न और contemporary theories are found to be mainly depend on both or any one of them, but they also carry some new dimensions along with them so that they can analyze the caste structure of capitalist industrial society. ठीक है, थ्योरी है, नई थ्योरी आई तो कुछ तो नया एड ऑन होगा ना, वही नई वही पुरानी थ्योरी को तो हम उठा के रखेंगे नहीं। तो वही इस लाइन में कहा जा रहा है कि या तो मार्क्स की थ्योरी को आधार बनाया गया या वेबर की थ्योरी को बेस बनाया गया या दोनों को ही बेस बना करके पर कुछ नए डायमेंशंस को ऐड किया गया कि Stratification में ये ये नई चीजें हो सकती हैं। उसी को मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है हिंदी में भी। आगे देखते हैं, तो ऐसे में हम जो नए Stratification की थ्योरी उसको क्या कहेंगे, नियो मार्क्सिस्ट कहेंगे या नियो नियो वेबेरियन कहेंगे, जिन्होंने मार्क्स को बेस बना करके कुछ नए डायमेंशंस को ऐड करके Stratification का थ्योरी दिया उसे हम नियो मार्क्सिस्ट कह दिए। जिन्होंने वेबर की थ्योरी को बेस बना करके कुछ चीजों को ऐड ऑन किया उन्हें हम नियो वेबेरियन कह दिए। ठीक है, समझ में आया। इस टॉपिक में जो modern Stratification theory है इसमें हम पढ़ेंगे डब्ल्यू जी रुंसी Runciman का। हो सकता है मेरा प्रोनाउंसिएशन थोड़ा रॉन्ग हो, रंसी मैन और रुंसी मैन। इन्होंने जो इन, इनकी बुक थी the class structure roles and power, ठीक है, इसमें इस यही जैसे नाम से ही लग रहा है इन्होंने ऐसे ही Stratification का थ्योरी दिया, the class structure roles and power. क्या नई चीज आपको निकल के आई सामने, ये रोल। ठीक है, अब तक Stratification में जिन्होंने मार्क्स ने बात की तो उन्होंने बताया क्लास के आधार पे Stratification है, वेबर ने बताया क्लास के साथ साथ स्टेटस और पावर के भी बेसिस पे सोसाइटी में Stratification है, पर Runciman बोलते हैं यस इन सब के साथ साथ role, role is also important for the stratification. जो भूमिका होती है हमारी, जो रोल होता है हमारा, वो भी Stratification के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब जो Runciman की थ्योरी है उसको कहा जाता है कि दोनों की मिक्स है। इन्होंने मार्क्स के भी अप्रोच को लिया, इन्होंने वेबर के भी अप्रोच को लिया और इन्होंने अपने डायमेंशंस को एड ऑन भी किया है। ठीक है, developed a new approach to analyse the stratification system of British society. याद रखिएगा, हो सकता है नेट के एग्जाम में, अब नेट में ना टॉपिक वही है पर नए नए थिंकर्स को पूछा जा रहा है ना। आप देखते हैं कि नेट और यूजीसी नेट के एग्जाम में बड़े नए नए थिंकर्स आ जाते हैं, इवन पीजीटी में आ जा रहे हैं। तो आपको लग रहा है स्ट्रेटिफिकेशन है तो वेबर आएगा, मार्क्स आएगा, पर नहीं, रुंसीमैन भी आ सकता है, गोल्थ्रोप भी आ सकते हैं, ये सारी चीजें भी आ सकती हैं। तो याद रखिएगा। तो इन्होंने किस सोसाइटी की स्टडी की? इन्होंने ब्रिटिश सोसाइटी की स्टडी की, ठीक है, याद रखिएगा। इन्होंने ब्रिटेन में जाकर के वहां के सोसाइटी में class Stratification, उन्होंने Stratification Structure को देखने की कोशिश की है। ओके, इन्होंने दोनों ही अप्रोच को यूज किया, मार्क्सिस्ट अप्रोच को भी जो कि मींस ऑफ प्रोडक्शन पे बात करता है। मार्क्स का क्या कहना है, मार्क्सिस्ट अप्रोच वालों का कहना है जिनका मींस ऑफ प्रोडक्शन पे कंट्रोल होगा वो स्ट्रेटिफिकेशन में ऊपर स्ट्रेटा पे होंगे, जिनका मींस ऑफ प्रोडक्शन पे कंट्रोल नहीं होगा they are on the lower strata of stratification. और वेबर जो बोलते हैं वो मार्केटेबिलिटी पे बोलते हैं, ठीक। आप इससे पहले वाले वीडियो में जाकर के देखिए जहां पर मैंने वेबर के सोशल Stratification की थ्योरी को दिया है, वहां पर मैंने मार्केट सिचुएशन की बात की है, क्लास सिचुएशन की, मार्केट सिचुएशन की। तो वेबर मार्केटेबिलिटी पे बात करते हैं, ठीक है। आपको मैं यहाँ पर मैंने ये वेबर की ये वाले नोट्स भी रखे हुए हैं जो मैंने आपको दिए हुए हैं। देखिए इन्होंने आ, क्या बात की है, इन्होंने मार्केटेबिलिटी पे, मार्केट सिचुएशन पे बात की है कि group form because their members share a similar status situation. जहां तक Marx status sorry Weber status situation की बात करते हैं, Runciman आगे चल करके रोल की बात करते हैं, ठीक है। इन्होंने कहा है ना कि class refers to the unequal distribution of economic rewards, status refers to the unequal distribution of social honour. तो ये इन्होंने स्टेटस ग्रुप को डिफाइन करके आके आके मार्केट सिचुएशन पे बात की है कि स्टेटस सिचुएशन जो है ऑलमोस्ट जो है वो मार्केट सिचुएशन के सिमिलर है, और यही मार्केटेबिलिटी की बात उन्होंने की है। तो इन्होंने मार्क्स से मींस ऑफ प्रोडक्शन ले लिया और वेबर से मार्केटेबिलिटी ले लिया और इन दोनों को मिक्स करके अपनी थ्योरी बनाई, उसमें रोल को एड ऑन कर दिया। यही है, आगे आप और समझ जाएंगे। तो w g Runciman का देख लेते हैं कि ये ब्रिटिश हिस्टोरिकल सोशियोलॉजिस्ट थे, ब्रिटिश सोशियोलॉजिस्ट थे और ब्रिटेन ब्रिटेन के सोसाइटी पे इन्होंने Stratification की थ्योरी दी। इनका जो जन्म है वो 1934 और अभी बहुत रिसेंटली 2020 में इनकी मृत्यु हुई है, ठीक है। मैं Runciman के बारे में और ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रही हूँ, इनकी थ्योरी के बारे में बता रही हूँ। आगे चल के देखते हैं कि he put his ideology that, अब इन्होंने क्या बोला, इनकी विचारधारा किस तरफ थी। ये बोलते हैं जो class Structure है, ठीक है, जो जाति संरचना है वो consist of set of roles, वो भूमिकाओं के सेट से बनी हुई है। मतलब एक देख लीजिए कि एक इंडिविजुअल होता है, जैसे आप अगर कोई इंडिविजुअल हैं तो आप सोसाइटी में एक स्टेटस को धारित किए हुए हैं, कोई ना कोई आपकी परिस्थिति होगी और उस परिस्थिति से संबंधित आपकी कोई ना कोई भूमिका होगी, होगी ना होगी।
बिना मतलब आप स्टेटस कैरी कर लियो रोल नहीं, नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता ना। आप टीचर हैं तो टीचर के रोल होंगे, मदर हैं तो मदर के रोल होंगे, फादर हैं तो फादर के रोल होंगे। मतलब कोई भी स्टेटस है तो उसके रोल्स भी होंगे, विदाउट रोल कोई स्टेटस नहीं है। तो ये बोलते हैं कि जो class Structure है, जो जाति संरचना है, वो भूमिकाओं के सेट से, रोल्स के सेट से बनी हुई है। आगे बोलते हैं, इनका एक डेफिनेशन है कि ऑक्यूपेशनल रोल्स आर, ये जो बोलते हैं जो ऑक्यूपेशनल रोल्स है आर मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे अगर हम किसी ऑक्यूपेशन में हैं, जैसे मैं अगर Assistant Professor हूँ तो occupational roles are most important but not everyone has occupational roles. But सबके पास ज़रूरी नहीं कि ऑक्यूपेशनल रोल्स हो ही हो। बहुत सारे लोग होम मेकर है ना, आपके कितने लोग की मम्मी, कितने लोग की दीदी या कितने लोग के फादर, कोई जरूरी नहीं कि किसी ऑक्यूपेशंस पे होंगे। तो occupational roles are definitely important but not everyone has occupational role. सभी के पास ऑक्यूपेशनल रोल नहीं होते हैं। Those without job should also be assigned roles. क्या कह रहे हैं कि जिनके पास जॉब्स नहीं है उनके पास भी रोल है, ठीक है, according to the economic power attaching to whatever different roles they occupy. बाकी और जो रोल वो कैरी किए हुए हैं, जैसे मान लीजिए ऑक्यूपेशनल रोल नहीं है पर और रोल तो है ना उनके पास, उस बाकी रोल्स जो उनके पास है उससे वो कुछ इकोनॉमिक पावर उसमें अटैच है, ठीक है, उसको तो ये ऑक्यूपाई किए ही हुए हैं। अ पर्सन फॉर एग्जाम्पल, अब ये एग्जाम्पल क्या देते हैं कि a person married to someone with a job, अगर कोई व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति से शादी करता है जिसके पास जॉब है, should be seen as having the same role as their spouse, assuming they share the, uh, share the economic power of their spouse. मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल कि कोई डीएम है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट है, ठीक है, उससे किसी की शादी होती है, ठीक है, किसी की शादी हो रही है, मान लीजिए कोई महिला है, वो डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट नहीं है पर उसकी शादी डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट से होती है, ठीक है, उसके पास तो, उस महिला के पास तो कोई ऑक्यूपेशनल रोल नहीं था, बट उसके स्पाउस का जो रोल था वो उससे कहीं ना कहीं अटैच हो जाता है जाकर के, ठीक है, तभी ना कहा जाता है मैडम है, मैडम है, मैडम है, ठीक है। या कोई डीएम महिला है और उसका हस्बैंड अगर डीएम नहीं है तो भी कहते हैं ना सर है, सर है, सर है, कैसे जुड़ जाता है। यही बात Runciman बताना चाह रहे हैं कि a person married to someone with a job should be seen as having the same role as their spouse assuming they share the economic power of their spouse, क्योंकि वो अपने स्पाउस के इकोनॉमिक पावर को ऑक्यूपाई कर रहा है, भले ही उसके पास अपना ऑक्यूपेशनल जॉब नहीं है, बट वो अपने स्पाउस के इकोनॉमिक पावर को ऑक्यूपाई कर रहा है। ये Runciman बताना चाह रहे थे, ठीक है, मेरे ख्याल से इतना समझ में आ गया है। आगे देखिए क्या बताते हैं कि where partners have different jobs, they both should be given the class of the one with the highest ranking roles, again assuming that they share their economic power. जहां पार्टनर्स के पास अलग-अलग नौकरियां हैं, उन दोनों का सर्वोच्च रैंकिंग भूमिका वाले एक का वर्ग दिया जाना चाहिए, फिर यह मानते हुए कि वे अपने आर्थिक शक्ति साझा करते हैं। क्या कह रहे हैं कि अगर दोनों ही स्पाउस हैं, मतलब पति पत्नी हैं, अगर दोनों ही अपने अपने जॉब में हैं, ठीक है, वो तो पहला वाला एग्जाम्पल था कि कोई एक जॉब में है और एक जॉब में नहीं है, आ, कोई एक ऑक्यूपेशनल रोल्स को कैरी किया हुआ है और कोई एक रोल्स को कैरी नहीं किया हुआ है, तो जो कैरी किया होता है उसका इकोनॉमिक पावर उस दूसरे वाले से आ, साझा हो जाता है, शेयर हो हो जाता है। अब दूसरे एग्जाम्पल में क्या कह रहे हैं कि अगर दोनों ही पार्टनर्स जो हैं दोनों ही जॉब में हैं, तो जिसका हाईएस्ट रैंकिंग रोल रहेगा उसका उसके साथ शेयर हो जाएगा, ठीक है, ये इन्होंने बताया। आगे अब ये थ्योरी पे आते हैं कि क्लासेस एंड पावर, ठीक है, किस तरह से वर्ग और शक्ति है, classes and power. Runciman defines classes, उन्होंने क्लास को किस तरह से डिफाइन किया, वर्ग को, तो याद रखिएगा हमेशा ये रोल की बात कर रहे हैं कि a set of roles whose common location in social sphere space is a function of the nature and degree of economic power attaching to them through their relation to the institutional process of production, distribution and exchange. ऐसे नहीं समझ में आ रहा है ना, ऐसे डेफिनेशन से तो मुझे भी नहीं समझ में आया था। फिर मैंने बहुत डिस्कशन किया, सोचा, समझा, लोगों से डिस्कशन किया, तो समझ में आया कि देखिए अगर कोई इंडिविजुअल है, फिर मैंने इसका ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन किया कि ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाए। कोई इंडिविजुअल है, उसका अपना स्टेटस है, ठीक है, location in social sphere, status मतलब कि लोकेशन इन सोशल स्फेयर, मान लीजिए ये सामाजिक जगत है, ठीक है, हम अब देखिए हम लोग सोशल साइंस वाले हैं ना, तो सोशल साइंस वाले तो सोसाइटी को, सोशल स्फेयर को ही इंपॉर्टेंट मानेंगे। तो अगर कोई सामाजिक जगत है, ये सोशल स्फेयर है, इसमें अगर हम कोई स्टेटस को लगाए हुए तो हमारा लोकेशन हुआ है ना, लोकेशन जैसे यूनिवर्स है तो यूनिवर्स में अर्थ एक जगह पे है, जुपिटर एक जगह पे है, ठीक है, अपने स्टेटस के अकॉर्डिंग वो एक लोकेट लोकेशन को लिए हुए। उस तरह इस सोशल स्फेयर में अलग-अलग इंडिविजुअल है, हर व्यक्ति है, ठीक है, पूरा भरा हुआ है ना व्यक्तियों से, समाज ही तो बना हुआ है। हर व्यक्ति का अपना अपना एक लोकेशन है, मतलब उसके स्टेटस के अकॉर्डिंग उसका एक डेफिनेट प्लेस है, ठीक है, और उस स्टेटस, उस डेफिनेट प्लेस के अकॉर्डिंग उसका अपना रोल है। हर व्यक्ति का, हर व्यक्ति का कहा जाता है ना, हर व्यक्ति अपने आप में महत्वपूर्ण होता है और उसके जाने के बाद से हम ज्यादा समझ पाते हैं इस चीज को।
तो हर व्यक्ति की इंपॉर्टेंस होती है। जैसे कोई कह देता है कि नहीं माँ नहीं है तो मैं तुम्हारी माँ बन जाती हूँ, या फादर नहीं तो मैं तुम्हारा फादर बन जाता हूँ। सबका, सब अपने अपने जगह पे महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। बहन की भी उतनी ज़रूरत है, भाई की भी उतनी ज़रूरत है, माता की भी उतनी ज़रूरत है, पिता की भी इतनी ज़रूरत है, एक टीचर की भी उतनी ज़रूरत है, एक मतलब हर, हर की, हर का अपना एक स्टेटस होता है इस सोशल स्फेयर में, और उस स्टेटस के अकॉर्डिंग उसका अपना रोल होता है। समझ में आ रहा है? अटैच रोल्स विथ, अब हर रोल से एक इकोनॉमिक पावर जुड़ा होता है, ठीक है। और ये पावर कैसे जुड़ा हुआ है? प्रोडक्शन से, डिस्ट्रीब्यूशन से और एक्सचेंज से, ठीक है। ये इकोनॉमिक पावर हर रोल से जुड़ा हुआ है। चूंकि ऑक्यूपेशनल रोल की बात हो रही है तो उससे और जुड़ा हुआ है कि जिसका भी इस प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन और एक्सचेंज में जिसकी भी अपनी भागीदारी है उसका रोल जो है वो इम्पॉर्टेंट है। ये चीज इसको डिस्क्राइब किया गया। तो इस तरह से उन्होंने क्लासेस को डिफाइन किया है। आगे चलते हैं। अब आगे बोलते हैं Runciman की economic power can come from three sources. अब ये जो इकोनॉमिक पावर है प्रोडक्शन की, डिस्ट्रीब्यूशन की, एक्सचेंज की, ये इकोनॉमिक पावर हमें तीन चीजों से मिलती है। हर व्यक्ति की इकोनॉमिक पावर उसको तीन चीजों से मिलती है। चूंकि बार बार मैं बोल रही हूँ ऑक्यूपेशनल रोल की बात कर रहे हैं तब, ठीक है, ओनरशिप से, कंट्रोल से और मार्केटेबिलिटी से। ओनरशिप का मतलब कि आपका मीन्स ऑफ प्रोडक्शन पे या तो लीगल राइट्स हो, मान लीजिए कि आप किसी इंडस्ट्रियल प्रोसेस में लगे हुए हैं तो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन पे या तो आपका लीगल राइट हो, मतलब आपका कहीं पर ओनरशिप हो, ओके। दूसरा कंट्रोल हो, मतलब अगर प्रोडक्शन प्रोसेस पे आपका कंट्रोल हो, जैसे मैनेजर और सुपरवाइजर होते हैं, इनका प्रोडक्शन प्रोसेस पे कंट्रोल होता है। और तीसरा आपकी मार्केटेबिलिटी होनी चाहिए, मतलब skills, qualification, ability to carry out physical labour possessed by individual workers, मतलब आपके पास स्किल हो कोई, या आपके, आपके पास उसका कोई क्वालिफिकेशन हो, या कोई भी अगर फिजिकल लेबर कर रहे हैं तो आपके अंदर वो एबिलिटी हो, ये सब मार्केटेबिलिटी होती है। तो कहा जा रहा है कि किसी भी व्यक्ति का इकोनॉमिक पावर कैसे जुड़ रहा है, इन तीन चीजों से जुड़ रहा है, ओनरशिप से, कंट्रोल से और मार्केटेबिलिटी पे। अगर आपके पास ये तीनों है, ओनरशिप भी है, कंट्रोल भी है, मार्केटेबिलिटी भी है, तो आप स्ट्रेटिफिकेशन पे ऊपर स्ट्रेटा पे होंगे, ठीक है। अगर इन तीनों में से कोई एक, जैसे किसी व्यक्ति की ओनरशिप, किसी व्यक्ति के पास ओनरशिप हो सकता है, किसी व्यक्ति के पास कंट्रोल हो सकता है और किसी व्यक्ति के पास मार्केटेबिलिटी होती है, तो वो उसके अकॉर्डिंग स्ट्रेटिफिकेशन पे होता है, ठीक है।
The class of an individual, देखिए अब यही बताए, इसी से क्लास डिफाइन होता है। The class of an individual is determined by examining a combination of these three types of economic power. Those who are higher class having all three. कहा जा रहा है ना कि अब आता है हमारा Stratification का मुद्दा इतना समझने के बाद से कि Stratification कैसे क्लियर होगा, जिस व्यक्ति के पास ये तीनों चीज होंगे, ओनरशिप भी है, कंट्रोल भी है और मार्केटेबिलिटी भी है, वो हायर स्ट्रेटा पे होगा। Those towards the bottom of the stratification system having the little or no control over production, they have very little wealth, have little or little or nothing in the way of marketable skill or the capacities. क्या है जो लो स्ट्रेटा पे होगा, ये Runciman कह रहे हैं कि लो स्ट्रेटा वालों के पास ओनरशिप भी नहीं होगी, कंट्रोल भी नहीं होगा और मार्केटेबिलिटी भी नहीं होगी। समझ में आ रहा है आप लोग को अच्छे से? अब इस आधार पे, ये इकोनॉमिक पावर के आधार पे इन्होंने जब ब्रिटिश सोसाइटी की स्टडी की तो उन्होंने सेवन क्लासेस बताए। देखिए आपको मार्क्स ने दो क्लास भी सिर्फ बताया कि एक बॉर्जुइज होते हैं और एक प्रोलिटरेट होते हैं। वेबर ने आगे चल करके आपको पांच, शायद चार पांच चार क्लासेस बताए हैं। The the propertied upper class, the propertied white collar workers, the petty bourgeois और मैनुअल वर्किंग क्लास, ठीक है। और जब हम Runciman को पढ़ते हैं तो उन्होंने सेवन क्लास बताए। इस तरह से आपको डिफरेंस बनाना है, अपने माइंड में आप सारे थ्योरीज का डिफरेंस बना लीजिए। आ गया कि कभी तीनों थ्योरी को आपको कुछ अच्छे वे में आंसर लिखना है तो आप एक पेज पे तीन लाइन खींचे और मार्क्स को, वेबर को और न्यू थ्योरीज जो है सोशल Stratification में उसको आपने Runciman की थ्योरी ले ली और आप इस तरह से बताएं। तो जहां मार्क्स दो दो तरह के क्लास बताते हैं, वेबर चार तरह के क्लास बताते हैं, Runciman five, six and seven, seven classes बताते हैं। सेवन क्लासेस में इन्होंने बताया कि ये क्लासेस बने क्या, इसी आधार पे बने, ओनरशिप, कंट्रोल एंड मार्केटेबिलिटी के आधार पे। इन्होंने बताया सेवन क्लास में अपर क्लास होते हैं, फिर इन्होंने मिडिल क्लास को तीन कैटेगरी में बांटा, upper middle, middle middle and lower middle, ठीक है। फिर इन्होंने वर्किंग क्लास को दो में बांटा, स्किल्ड वर्किंग और अनस्किल्ड वर्किंग, और फिर अंडर क्लास। ओके, आप इस तरह से याद करेंगे। Broadly upper class, middle class, working class and under class. Upper class को अपर में ही रहने दिया, मिडिल क्लास को तीन में बांटा, upper middle, middle middle, lower middle. Working को स्किल्ड मिडिल और unskilled working class sorry and under class, ठीक है।
अब मैं एक एक करके बताती हूँ कि हर क्लास में है क्या। अपर मिडिल क्लास जो है, ठीक है, मतलब अपर क्लास, सॉरी यहाँ पर मिडिल नहीं होगा, इसको कट कर दीजिएगा। अपर क्लास में क्या है कि owners of the means of production, ये मींस ऑफ प्रोडक्शन के ओनर होते हैं, मतलब जिनका प्रोडक्शन पे देख रहे हैं ना आप किस तरह से इन्होंने मार्क्स की भी थ्योरी को ऐड किया और वेबर की भी थ्योरी को ऐड किया है ना, यही है, यही है Runciman की थ्योरी में दोनों ही अप्रोच दिखाई देते हैं। तो इन्होंने कहा कि जिनका मीन्स ऑफ प्रोडक्शन पे ओनरशिप है वो सबसे ज्यादा अपर क्लास में आते हैं, ये सबसे सीनियर होते हैं, ठीक है। आगे चल के बोलते हैं कि फिर इन्होंने बोला है कि जो मिडिल क्लास है उसको इन्होंने तीन भागों में बांटा, upper middle class, middle middle class और lower middle class. Upper middle class में जो हायर ग्रेड्स प्रोफेशनल्स हैं, सीनियर सिविल सर्वेंट्स हैं, मैनेजर्स हैं, ये अपर मिडिल क्लास में। लोअर मिडिल क्लास में routine white collar workers in more और लेस डिसस्किल्ड जॉब्स, और मिडिल मिडिल में lower professions and middle managers, ये सब मिडिल मिडिल क्लास में आएंगे, ठीक है। इन्होंने ब्रिटिश सोसाइटी का स्टडी करके बताया। फिर जिसे workers such as shop assistants, checkout operators and copy and audio typist have insufficient economic power in terms of marketability. जैसे जो शॉप असिस्टेंट्स होते हैं, जो दुकानों पे बैठने वाले लोग होते हैं, या चेकआउट ऑपरेटर्स होते हैं, या कॉपी और ऑडियो टाइपिस्ट जो लोग होते हैं, ये ब्रिटिश सोसाइटी में ज़्यादातर ऐसे पाए जाते हैं लोग। तो इनकी चूंकि इनके पास इकोनॉमिक पावर कम दिखाई देती है हमें, क्योंकि इनके पास मार्केटेबिलिटी कम है, मतलब इनके पास जो स्किल होना चाहिए वो कम है। तो इस तरह से instead they are seen as a part of, हम इनको वर्किंग क्लास के रूप में देख, देखते हैं, पर ये वर्किंग क्लास उस तरह के होते नहीं हैं, ठीक है। अब आता है वर्किंग क्लास। वर्किंग क्लास को दो में इन्होंने डिवाइड किया, अपर और स्किल्ड वर्किंग क्लास और लोअर और अनस्किल्ड वर्किंग क्लास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कि when Runciman uses the term skilled, semi-skilled and unskilled, he is not referring in terms of technical knowledge. ये देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब ये skilled, semi-skilled, unskilled working class की बात कर रहे हैं तो उनका मतलब टेक्निकल नॉलेज से नहीं है कि जिसके पास बहुत टेक्निकल नॉलेज होगा वो तो स्किल्ड होगा, जिसके पास कम टेक्निकल नॉलेज होगा वो अनस्किल्ड होगा, इससे उनका मतलब नहीं है। ये क्या बात बोलते हैं कि जिनका मार्केटेबिलिटी, कंट्रोल और ओनरशिप, इस तीन आधार पे शुरू से ही इन्होंने चूंकि इकोनॉमिक पावर को इन तीन में बांटा है, ओनरशिप, कंट्रोल और मार्केटेबिलिटी पे, तो जिसके पास ये तीनों की कमी होगी वो स्किल्ड और अनस्किल्ड वर्किंग क्लास के अंडर में आएंगे। और लास्ट इन्होंने बताया अंडर क्लास। अंडर क्लास क्या होता है? अंडर क्लास ऐसा क्लास है जिसके पास कुछ भी नहीं है, no control, no ownership, no marketability, ऐसा कुछ भी नहीं है, ना उनके पास ओनरशिप है, ना उनके पास कंट्रोल है, ना उनके पास मार्केटेबिलिटी है। ये इनका इंपॉर्टेंट अंडर क्लास का डेफिनेशन अच्छे से Runciman का समझ लीजिए। Whose roles place them more or less permanently at the economic level where benefits are paid by the state. याद रखिए, benefits are paid by the state to those unable to participate in the labor market at all. Under class को उन्होंने किससे डिफाइन किया है कि ऐसा क्लास जो खुद से श्रम बाजार में भाग नहीं ले पाता है, राज्य द्वारा उन, उन्हें लाभ दिया जाता है। आप देखिए बहुत सारे ऐसे लोगों को जो हमारा स्टेट है, जो हमारा राज्य है, वो लाभ देता है, वो खुद से लाभ के उसमें नहीं आ पाते हैं। जिस एग्जाम्पल उन्होंने ब्रिटिश सोसाइटी का लिया कि जो माइनॉरिटीज़ एथनिक बैकग्राउंड के लोग हैं या जो वुमेन है, स्पेशली जो सिंगल मदर हैं, उनको चूंकि ब्रिटिश सोसाइटी पे स्टडी था, मैं बार बार कह रही हूँ इंडियन सोसाइटी पे स्टडी नहीं है, तो वहाँ पर स्टेट जो है, राज्य जो है, ऐसे लोगों को पूरी तरह से लाभ प्रदान करता है, तो ऐसे लोग अंडर क्लास में आते हैं। ठीक है, अब जो मॉडर्न सोशलॉजिकल थ्योरी में Runciman का हम लोगों ने थ्योरी पढ़ा, उसके कुछ क्रिटिसाइज भी हैं। पहला क्रिटिसाइज क्या है कि इनके डेटास को हम रिसर्च में यूज नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि उन्होंने wide range of individuals and wide range of households का यूज किया है। Runciman class scheme is difficult to use in research as he used as, uh, as he used a wide range of data on individuals and households in the which they live. ठीक है, फिर मैनी रिस्पॉन्डेंट्स, और फिर जब इन्होंने जब रिस्पॉन्डेंट्स पे काम किया तो रिसर्च में आप जानते हैं कि जो रिस्पॉन्डेंट्स होते हैं वो अपने वेल्थ को, जो उनकी मतलब जो आर्थिक स्थिति होती है उसको बहुत क्लियरली नहीं बता पाते हैं। आपसे ही कोई पूछने आएगा कि बताइए आपकी इनकम कितनी है, तो अगर आपकी इनकम दस हज़ार होगी तो आप बोलेंगे मेरी इनकम पाँच हज़ार है। तो क्या ये रिसर्च सही हो सकता है? नहीं हो सकता। तो इन्होंने भी चूंकि वेल्थ पे काम किया है तो इनके जो रिस्पॉन्डेंट्स थे हो सकता है कि वो बहुत अनविलिंग रहे हो, बहुत इच्छा नहीं रहे हो कि मैं सही सही बताऊंगा, वो ठीक से डिटेल्स अपने नहीं बताए हों, इस वजह से भी इनके थ्योरी की क्रिटिसिज्म होती है कि many respondents during survey might be unwilling और unable to give precise details of their wealth. और तीसरी चीज की इन्होंने जो क्लासेस का डिवीजन किया है, जो सात क्लासेस बताए हैं, सात क्लासेस का डिवीजन पूरी तरह से क्लियर डिवीजन नहीं हुआ है। जैसे ये क्लियर नहीं बताएं कि how much marketability, how much power, how much control, how much ownership कि कितना होना चाहिए, इन चीज़ों को ये नहीं बता पाए, इस पे भी क्रिटिसिज्म होता है। और ये मैंने सोर्सेज दिया है। तो ये इवैल्यूएशन में आप हम हमेशा जब भी कोई एक थ्योरी आती है तो उसकी क्रिटिसिज्म ज़रूर पीछे से आती, तभी तो नई थ्योरी आ पाती है। तो इसी तरह हैरनम्बर्स के बुक में गोल्थ्रोप की भी थ्योरी है modern sociology, modern stratification theory में, आप उसको भी पढ़ सकते हैं। देखूंगी तो उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगी। तो हमें Stratification के थ्योरी में मॉडर्न Stratification की थ्योरी को जानना है। तो ये तो ब्रिटिश सोसाइटी के टर्म्स में है, इंडियन सोसाइटी के भी टर्म्स में Stratification के नए सिद्धांत आए हैं। तो चलिए इस वीडियो को इतने पे ही रोकते हैं। होप आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा, और अगर आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Bye bye, take care.